यूक्रेन से एक ऐसी खबर सामने आई है जसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है, चौका दिया है तरसल इस्रेल ने ये फैसला कर लिया कि वो अब यूक्रेन को आईरेंड डॉम एर डिफेंस नहीं देगा अगर ये एर डिफेंस जेलिंस्की हासल कर लेते तो यूक्रेन की महा जंग में पूतिन को पीछे हटना ही पड़ता लेकिन पूतिन ने एक ऐसी चाल चली कि जेलिंस्की का ये सपना भी तूट गया है पूतिन की चाल को समझ पाना मुश्किल ही नहीं ना मुम्किन है पूतिन की मैसाइल के धमाकी की आवाज तो सिफ जोकरेंग में ही सुनाई देती है लेकिन पूतिन जब प्रेस कॉन्फरेंस करते हैं और बयान देते हैं तो उनकी बयानों की गूँज पूरी दुनिया को सुनाई देती है पूतिन का दोस्त हो या फिर दुश्मन हर कोई पूतिन की बात गौर से सुनता है और इसलिए पूतिन के हर बयान के बात जंग में जैलन्सकी की राह और मुश्किल हो जाती है अब नई खबर ये आई है कि इसरेल ने भी जैलन्सकी को बहुत बड़ा जटका दे दिया है रूस इस सुवक्त इरान का जिगरी दोस्त है और इरान से इसरेल की कटर दुश्मनी है लेकिन इसकी बात भी जैलन्सकी इसरेल से हतियार हासिल करने में फेल हो गए है लेकिन इसरेल ने इस बार ऐसा बयान दिया है कि जैलन्सकी के लिए जंग जीतने के सारी दर्वाजे लगभग बंद हो चुके है आखिर क्या है इस्राइल के ब्रधान मंत्री बेंगमिन नेतन याहू का एहन बयान कैसी इरान की चाल काम्याब हो गई सब कुछ हम आपको बताने वाले हैं लेकिन सबसे पहले बात करते हैं पुतिन के उस बयान की जिसने जैलन्सकी को जारों खाने चित कर दिया है और वो यहूदी होने का सिर्फ दिखाबा करते हैं उस वक्त जब पुतिन ने ये बयान दिया तो हर किसी को लगा कि आखिर पुतिन जैसा स्टेट्समैन किसी राज नेता के धर्म को लेकर ऐसा बयान क्यों दे रहा है लेकिन अब जाकर ये राज खुला है कि जैलन्सकी अपने यहूदी होने का फायदा उठा कर इस्राइल के साथ रिष्टों को मजबूत कर रहे थे क्योंकि इस्राइल एक यहूदी बुखल देश है और अब इस्राइल के प्रधान मंत्री का ये एहम बयान आ गया है कि उन्होंने जैलन्सकी को आईरन डूम जैसा दुनिया का सबसे बैतरीन एयर डिफेंस देने से साफ साफ इंकार कर दिया है यानि जैलन्सकी का यहूदी यहूदी भाई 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 वाला फामूला पुतिन ने फेल कर दिया है आपको जान कर हैरानी होगी कि इसरेल ने योक्रेन को आईरन डूम देने से इंकार कर दिया इसकी एक वज़े इरान भी है आखिर ये वज़े क्या है आपको आगे बताएंगे लेकिन पहले इसरेल के प्रधान मंद्री का एहम वयान जान लेते हैं दरसल बैन्यमीन मेतनियाहू ने कहा है कि ये समझना महत्तुकून है कि हम इस संभावना से भी चिंतित है कि इरान हमारे ही हथ्यारों का उप्योग हमारे खलाब कर सकता है इसरेल एक घनी आबादी वाला देश है और पिछले सालों में फिलिस्टीन से होई लडाईयों में अगर इसरेल की ज्यादा जन्हानी नहीं हुई है तो इसका पूरा श्रे आइरन डोम की प्रणाली को जाता है जिसने दुश्मन द्वारा हम पर लक्ष कर लॉंच किये गये 95 प्रतिशत मिसाइलों और रोकेटों को सफलता पूरवक रोप दिया है अगर हमने आइरन डोम की प्रणाली योक्रेन को दी और योक्रेन की किसी गलती से ये तक्वीद इरान के हाथों में पढ़ दे तो इरान रिवर्स इंजिनिंग से आइरन डोम का धोर निकाल लेगा और इस्रैल के अंदर रह रहे हमारे लाखों नागरिकों की जान खत्रे में पढ़ जाएगा दरसल पैनेमिन नेतन याहूं ये बात बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि इरान रिवर्स इंजिनिंग करने में माहिर यहां ये भी समझना जरूरी है कि आखिर रिवर्स इंजिनिंग होती क्या है दरसल दुश्मन देश के हथियार के गुर्जों को खोल कर हथियार की टेकनोजी हासल करके फिर दोबारा हू बहू वैसा ही हत्यार बना कर तयार कर देना ही reverse engineering कहा जाता है शीन को भी reverse engineering की कला में माहिर माना जाता है वो अमेरिका के कई हत्यारों के reverse engineering सफलदा पूर्वा कर चुका है तिरसल कोई भी देश की ये नहीं चाहता है कि उसकी exclusive technology किसी अन्य देश खास कर दुश्मन देश के पास चली जाए यही वज़े है कि ऐसे देश हमेशा अपने हत्यारों को समाल कर रखते हैं और दुश्मन के कबजे में पहुंचने से पहले ही नश्ट करने में भरुसा रखते हैं इरान भी चीन की तरह reverse engineering की कला में मास्टर रहा है ऐसे कई हत्यार हैं जो विदेशी हैं लेकिन इरान ने घलत तरीके से हासिल करके उसकी reverse engineering करके विदेशी technology को हासिल कर लिया है जैसे इरान का drone शाहिद 136 reverse engineering से बना है इरान के इस drone में जर्मनी का engine लगा हुआ है जो 20 साल पहले इरान ने अवैद रूप से हासिल किया था अब आप ज़रा सोचिए कि इरान के drone में technology जर्मनी की लगी है लेकिन वो जर्मनी के ही मित्र देश योकरेन के खिलाफ इस्तिमाल हो रही है इस इरानी drone से भी इसरेल को कितना बड़ा नुकसान पहुँचा है ये आप इन आकणों से समझ सकते हैं इरान ये दावा करता है कि उसके drone शाहिद 136 की रेंज 2500 किलोमीटर है और इरान की राजधानी तेहरान की दूरी इसरेल से करीब 2000 किलोमीटर है इरान की एक हथियार कमपनी है जिसका नाम है IDI इसे रक्षा उद्योग संगठन भी कहा जाता है ये इरान की एक स्वदेशी हथियार निर्बाता कमपनी है जो reverse engineering करने के लिए बदनाम है और इरान के लिए हथियार भी बनाती है इस पर आरोप है कि ये हाल के कुछ वर्षों में अमेरिका, सोवियत संग और चीन जैसे देशों के हथियारों की टेक्नलोजी को चुरा चुका है जैसे एरान ने एक होविज़र तोप बनाई है, जैसे रौट क्याता है, माना जाता है कि इस तोप को इरान की इसी कंपनी ने रूस और अमेरिका की टेक्नलोजी को चुरा कर बनाया है इरान ने मिसाइल बनाने के लिए भी संयुक्त राज्य अमेरिका, उत्तर कोरिया और रूस की मिसाइल टेक्नलोजी को चोरी किया है मिसाल के लिए इरान की मिसाइल सयद वन के बारे में कहा जाता है कि ये चीन की टेक्नलोजी को चुरा कर बनाई गई है इस मिसाल को चीन की HQ-2 SAM मिसाइल का आधुनिक संस्करण माना जाता है ये भी HA-2 SAM की तरह 200 किलोग्राम का हत्यार है और इसकी स्पीड लगभग 1200 मीटर प्रती सेकेंड है दावा किया जाता है कि इरान की मिसाइल सायद 2 1989 की क्रांती से पहले संयुक्त राज्य अमेरिका से प्राप रिम-67 मिसाइल का इरानी वर्जन है जो रिवर्स इंजिनरिंग से बना है दरसल 1989 की क्रांती से पहले इरान और अमेरिका में दोस्ती थी और तब इरान को अमेरिका ने रिम-66 मिसाइल दी थी जिसकी टेक्नोजी अब इरान चुरा चुका है एक्सपॉर्ट्स दावा करते हैं कि इरान का साएगे फाइटर जेट भी अमेरिका के फाइटर जेट के टेक्नोजी के रिवर्स इंजिनरिंग है दिसम्बर 2011 में इरान ने गोशना की थी कि उसने एक अमेरिकी RQ-170 सेंटिनन ड्रोन को पकड़ लिया है इरान ने दावा किया था कि ये ड्रोन जासूसी करने के लिए इरानी हवाइक शत्र में घुसपैट करके आया था इरान ने अमेरिका के इस ड्रोन को वापस नहीं किया बलकि उस अमेरिकी ड्रोन के रिवर्स इंजिनरिंग शुरू कर दी इरान के इंधिनीरों ने ड्रून के डिजाइन और तक्नीद को सफलत अप्पूरवक समझ लिया और फिर स्टेल्थ ड्रून का इरानी वर्जन तयार कर लिया इसके अलावा भी इरान ने युएबी, क्रूस मेसाइल और लड़ाकों विमान भी आधुनित तक्नीद वाले तयार कर लिया है उत्तर कोरिया की योनो श्रणी की पंडुपनियों पर आधारित इरानी वर्जन की पंडुपनिया भी तयार हो चुकी है इस वज़े से इरान की नौसीना की ताकत काफी बढ़ गई है नेतन्याहू ने हालिया फ्रांस दोरे पर भी योक्रेन को आईरन डोम देने का इशारा किया था अना कि वो सीधेर रूस से टकराने से कद्रा भी रहे थे लेकिन इरान को तबाह करने के लिए नाटो की मदद हासिल करने के मकसद से नेतन्याहू योक्रेन को अपने सबसे ताकतवर एर डिफेंस सिस्टम तक देने का मन बना चुके थे इसराल का आईरन डोम एक मोबाइल एर डिफेंस सिस्टम है ये छोटी दूरी के रॉकेट, आर्टिल्री और UAV को इंटरसेप्ट कर सकता है इसमें इंटरसेप्टर, लॉंचर, कॉंबेट मैनेजमेंट, कंट्रोल सेस्टम और एक ELM मल्टी मिशन रेडार लगे हो है आईरन डोम 70 किलोमीटर के अंदर टार्गेट को इंटरसेप्ट कर सकता है इसका सक्सेस रेट 90 प्रतिशत तक बाना जाता है इसराल आईरन डोम को दुनिया का सबसे ताखतवर एर डिफेंस सिस्टम मानता है यही वज़ए है कि जैलंस्की इसके सरी योक्रेन को अभेत्य बनाना जैलंस्की और बैनियमिन नेतन्याहों के रिष्टे भी पहले काफी बैधर थे लेकिन जैलंस्की इस बात से काफी नाराज है कि इसराल उनको हत्यार नहीं भेज रहा है जैलेंस की आइरन डॉम को इसलिए हासिल करना चाहते थे क्योंकि आइरन डॉम का पॉफरमेंस बहुत अच्छा है साल 2022 अगस्त के महीने में फिलिस्तीन के आतंकी गुटों की तरफ से इस्रैल पर 600 रॉकेट आगे गए थे आइरन डॉम ने फिलिस्तीन के 582 रॉकेट नश्ट कर दिये थे लेकिन 18 रॉकेट इस्रैल के इस्रैल के इलाखों में गिरने में खाम्याब रहे यानि आइरन डॉम इस बार 97 प्रतिशत तक प्रभावी रहा ये साल 2021 की तज़्वीरे है जब फिलिस्तीन के रॉकेट को इस्रैल के आइरन डॉम नश्ट कर रहे थे साल 2021 में हमास ने इस्रैल पर 1500 रॉकेट दा गे लेकिन 1350 रॉकेट आइरन डॉम ने नश्ट कर दिये तब आइरन डॉम 90 प्रतिशत तक प्रभावी थाबित हो इस्रैल की सहकार अपने एर डिफेंस पर बहुत ध्यान देती है क्योंकि वो जानती है कि अगर आइरन डॉम नहीं होगा तो इस्रैल के हालत योपरिन के जैसी होगी ऐसे में इरान चाहे कितनी भी धमकिया दे लेकिन सच यह है कि आज भी इस्रैल के आस्मान को चीर पाना मुश्किल ही नाममकिन है खुल मिलाकर जैलेंस्की की सारी उमीदें खत्म होती जा रही है और जैलेंस्की को अमेरिका से ही सबसे ज्यादा उमीद है क्योंकि आस्वान से आ रही कोतिन की मिसाय ने यूक्रेन के लोगों का काल बन चुकी है